Hello guys, welcome back to my YouTube channel Sam pregnancy tips. Guys, जब एक महिला प्रेग्नेंट होती है, उसको पहली बार पता चलता है कि वो माँ बनने वाली है, तो उसको वो बहुत खुश होती है और वो यही चाहती है कि उसका जो बच्चा हो वो एकदम स्वस्थ एंड तंदुरुस्त हो, चाहे वो लड़का हो या लड़की। माँ को हो ना हो, लेकिन उसके घर वालों को कहीं ना कहीं उनके दिल में ये होता है, उनके दिल में ये जिज्ञासा होती है कि उनके घर में जो नन्हा मेहमान आने वाला है वो लड़का है या लड़की। भारत में जन्म से पहले ये बताना गैरकानूनी माना जाता है कि बच्चा लड़का है या लड़की, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे तरीके होते हैं, ऐसे संकेत होते हैं, हम जिनको देखकर ये पता लगा सकते हैं कि पेट में लड़का है या लड़की। पुराने ज़माने में जो दाई होती थी वो इन्हीं सभी संकेतों को देखकर अनुमान लगा लेती थी और बता देती थी कि जो प्रेग्नेंट लेडी है उसके पेट में क्या है, लड़का है या लड़की। तो आज मैं उन्हीं तरीकों के बारे में बताऊंगी, तो चलते हैं वीडियो की तरफ। गाइस, आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो प्लीज़ पूरा देखना, बीच में स्किप मत करना। तो नंबर एक होता है स्किन में बदलाव। गर्भवती महिला के शुरुआती दिनों में ये बदलाव होता है। बच्चे का लिंग बताने के लिए दाई माँ भी औरतों की स्किन को ही देखती थी और वो स्किन को देखकर ही पता लगाती थी कि उनके जो गर्भ में पलने वाला बच्चा है वो लड़का है या लड़की। तो अगर प्रेग्नेंट लेडी की स्किन है ना वो ड्राई हो रही है, रूखी एंड सूखी सी है, तो वो बताती थी कि उनके गर्भ में जो पलने वाला बच्चा है वो बेटा माना जाता था। और अगर उनकी स्किन ऑयली हो रही है तो वो बताती थी कि गर्भ के अंदर एक लड़की है। और साथ ही प्रेगनेंसी के दौरान अगर किसी लेडी को एक्ने की प्रॉब्लम हो रही है तो वो कंफर्म कर देती थी कि उनके अंदर लड़की है, क्योंकि लड़की होने पर ही बताया जाता था कि स्किन ना बहुत ज़्यादा ऑयल छोड़ती है। नंबर दो, बालों का टेक्सचर। बेबी के जेंडर में पता लगाने का सबसे कॉमन टेस्ट बालों के टेक्सचर को देखकर बताया जाता था। कहा जाता था कि अगर माँ के बाल प्रेगनेंसी के दौरान घने हो, हो जाएं और बाल बहुत शाइनी एंड स्ट्रांग हो जाएं तो वो बता देती थी कि उनके घर में जो पलने वाला बच्चा है वो लड़का है। और वहीं दूसरी तरफ अगर प्रेग्नेंट लेडी के बाल पतले हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा झड़ने लग जाते हैं, तो समझ लिया जाता था कि उसके गर्भ में लड़की है। नंबर तीन, वजन बढ़ना। अगर ना प्रेग्नेंट लेडी का वजन है ना वो पूरा ओवरऑल शरीर का बढ़ रहा होता है तो यह अनुमान लगाया जाता है कि उसके गर्भ में जो पलने वाला बच्चा है वो लड़की है। और अगर उसका पूरे शरीर का वजन न बढ़ के सिर्फ उसका पेट आगे की तरफ बढ़ रहा होता है, उसको देखकर लगता ही नहीं है कि वो प्रेग्नेंट है, सिर्फ पेट को देखकर ही अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि वो प्रेग्नेंट है। तो यह माना जाता है कि उसके जो गर्भ में जो बच्चा है वो लड़का होगा।
तो नंबर चार, पैरों का टेम्परेचर और साइज़। प्रेगनेंसी में आपके पैर बाकी दिनों की तुलना में ज़्यादा ठंडे हो रहे हैं तो आप यह समझ सकती हैं कि आपको बेटा ही होने वाला है। और अगर वहीं पर पैरों के तापमान में कोई बदलाव बदलाव नहीं आ रहे हैं, कोई चेंजेस नहीं दिख रहे हैं, तो आपको समझ लेना चाहिए कि आपको बेटी होने वाली है। पैरों के साइज़ के बदलाव को भी बेबी जेंडर के बारे में बताया जाता है। अगर पैर का जो आकार है वो लगभग दो गुना हो जाए तो माना जाता है कि बेटा होने का संकेत माना जाता है वह। और वहीं पर अगर कोई बदलाव नहीं आता है पैरों के साइज़ में तो यह माना जाता है कि बेटी होने वाली है। नंबर पाँच, सर दर्द। बताया जाता है कि अगर किसी महिला को थोड़ी देर के लिए सर में दर्द होता है तो बताया जाता था कि उसके गर्भ में जो पलने वाला बच्चा है वो लड़का है। महिलाओं की स्लीपिंग पोजीशन को देखकर भी औरतें बता देती थी कि उनके गर्भ में लड़का है या लड़की। तो अगर कोई महिला दाईं तरफ लेटती है तो उसके गर्भ में पलने वाला बच्चा होता है, बताया जाता है कि वो लड़का होता है। अगर वहीं वो बाईं तरफ होके लेटती है तो बताया जाता है कि उसके गर्भ में एक लड़की है। तो यही थे कुछ ऐसे तरीके जिनको ना पुराने ज़माने से लेकर आज तक कुछ औरतें देख करके अनुमान लगा लेती हैं कि जो बच्चा है वो कौन होगा, लड़का होगा या लड़की। तो गाइस, आज की अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना। Thank you.